नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tc Tailor चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि क्या होता है, हम जैसे कि हम मशीन चलाते हैं, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए ये हमने मशीन चलाई, जैसा कि ये हमने चला रहे हैं, तो ये देखिए, ये देखिए ये धागा ऐसा करके ये निकल गया। तो ये हर बार problem होती है बहुत से लोगों के साथ, मतलब जो है धागा बार बार निकल जाता है। तो ये धागा क्यों निकलता है, उसे कैसे सही करते हैं, तो इसमें देखिए कोई कमी नहीं होती है, ज़्यादातर थोड़ी सी होती है तो आप उसको सही कर सकते हैं, बाकी इसमें कुछ नहीं होता है। ये धागा सबसे ज़्यादा कब होता है दिक्कत, जब जो है आपका टैंशन तार ज़्यादा टाइट हो और झांझ ज़्यादा टाइट हो और जो है आपके दाब कम हो, दांते नीचे हों, तो ये जल्दी जल्दी निकल जाता है। अगर देखिए आपके अगर धागा निकल रहा है तो आप हल्के से आप दांते को उठाएं और दाब को हल्का सा बढ़ा दें। तो दाब कहाँ से बढ़ती है, वैसे भी हमने ऑलरेडी तीन वीडियो बना रखे हैं दाब के, तो नहीं देखे हैं तो वो देख सकते हैं। और ऐसे करके दाब बढ़ा दी थोड़ी सी, जिससे कि हमारा धागा दबा रहेगा। और अगर आपके दांते नीचे हैं, जैसे कि दांते नीचे हैं थोड़े से अगर हैं, तो आप दांते भी हल्के से उठा सकते हैं। तो दांते उठाने के लिए आपको सिर्फ इधर से एक पेंच खोलना होगा और दांते ये उठ जाएंगे। वो भी वीडियो आई बटन में आपको मिल जाएगा, दांते किस तरीके से जो है उठाते हैं, फिर भी मैं आपको इसमें दिखाई दे रहा हूँ। देखिए ये हमारी पावदान तरफ का हिस्सा है और ये हमारा जो है ये पेंच है, तो हम इसमें हम लगाते हैं, इसको हम लूज करते हैं। ये हमको सिर्फ लूज करना है हल्का सा, ये हमारा लूज हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ, बूट हटा दे रहे हैं ताकि आपको सही से दिखे। तो अब देखिए यहाँ पर आपको पेंच कर मारना होगा, तो ये देखिए ऊपर हो गए। भाई वही वाला जो पेंच अभी हमने ढीला करा है उसको हमको फिर टाइट कर देना है, तो हम टाइट कर देते हैं उसको। तो दोस्तों अब आपको ये देखना है कि आपका मतलब टैंशन तार जो है ये ज़्यादा टाइट तो नहीं है, और जो है क्या होता है ज़्यादा टाइट होता है तो एकदम जंप मारता है, तो ये धागा एकदम निकल जाता है। तो अगर ज़्यादा अगर आपका नीचे है बिल्कुल ही और बहुत ज़्यादा एकदम टाइटपन मार रहा है, तो आपको यहाँ से अगर यहाँ से मतलब एकदम ना ढीला हो तो यहाँ यहाँ से हल्का सा पेंच ढीला करें, अगर पेंच लगा हो तो, और इसको यहाँ पर पेंच कर लगाएं और ऊपर के लिए हल्का सा करें, मतलब ऊपर के लिए इधर के लिए घुमाएं। तो ये देखिए ये टैंशन तार हल्का सा लूज हो गया। तो ये चीज़ आपको लूज करके फिर पेंच को टाइट कर देना है।
तो ये चीज़ हो गई। अब आपको जो है, अब धागा आप देख लें, ज़्यादा बहुत ज़्यादा टाइट ना हो। अगर बहुत ज़्यादा आपका धागा टाइट हो तो यहाँ से आप लूज कर लें और बॉबिन का भी हल्का सा धागा लूज कर लें, मतलब ज़्यादा बहुत ज़्यादा टाइट ना चलाएं। तो धागा किस तरीके से सेट करते हैं वो वीडियो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन में आप देख सकते हैं। अब धागा निकलने का कारण यही होता है कि आपकी दाब सही से नहीं बनी होती है तो यहाँ से आपका धागा बार बार निकल जाता है और स्प्रिंग ज़्यादा जंप मारता है तो धागा निकलता है। अब देखिए धागा निकलने को फिर मैं आपको कुछ चीज़ें और बताता हूँ इसमें जो कि है इसमें। तो देखिए जब भी आपने मान लीजिए यहाँ से आपने सिलाई लगाई, इतनी पहले सिलाई लगाई, हम पहले सिलाई लगा लेते हैं। तो ये जो धागा है अगर आप लपेटा हुआ निकल रहा, मतलब लपेट के निकल रहा है तो यहाँ से काटें, ना कि यहाँ से धागा। अगर यहाँ से धागा काटेंगे तो आपको जो है ये दिक्कत होगी, तो ये धागा छोटा हो जाएगा और यहाँ से निकल जाएगा। तो यहाँ से जड़ से आपको धागा कभी नहीं काटना है। मान लीजिए आपने सिलाई लगाई है तो आपको धागा ये हमेशा यहाँ से काटना होता है और इसको छोड़ देना है। अगर यहाँ से ऐसे करके लगा रहे हैं तो आपको ऐसे करके यहाँ से धागा काटना है जड़ से, यहाँ से नहीं काटना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और एक चीज़ है, अगर धागा मशीन टाइट चल रहा है, जब टाइट धागा चलता है तभी ये निकलता है। थोड़ा लूज धागा चलाएंगे तो ये नहीं निकलेगा। और इतना देखिए धागा आपको बाहर रखना है तो और जो है ऐसे करके हम इस पर देखिए ये धागा आपको दबना चाहिए। अगर ये आपने ऐसे करके छोड़ दिया ऊपर के लिए और ऐसे करके चला रहे हैं तो ये निकल जाएगा, समझ गए ना। तो आपको जो है ये धागा इसमें ऐसे करके रखना है और ये दबना चाहिए ऐसे करके। ये अब ये भी देखिए दब गया इसमें, बूट में देखिए ये धागा दब गया, ये देखिए दबा हुआ है, है ना। चाहे आप इधर भी दबा सकते हैं, इधर जैसे कपड़ा लगाते हैं तो बार बार ये उधर ही पहुंच जाता है। तो ये देखिए ये दबा हुआ है, दबा होगा तो ये नहीं निकलेगा। तो जब भी आप सिलाई लगाएं, जैसे कि ये सिलाई लगा रहे हैं, ऐसा करके लगा रहे हैं, तो ये धागा आपका दबना चाहिए। अगर ये धागा आपका ऐसे करके है ऊपर के लिए और ऐसे आप चला रहे हैं तो ये यहाँ से निकल जाएगा बार बार। तो ये देखिए निकल गया। तो दो चीज़ें आपके समझ में आ गई। ये धागा आपका हमेशा दबा होना चाहिए जब भी स्टार्ट करें। तो, तो फिर लगाए ऐसा करके, फिर दबा, ये दबा हुआ रखना।
अब ये दूसरी चीज़ मैं आपको एक और बताता हूँ कि जब भी आप मतलब अब ज़्यादा भी आपको टाइट नहीं करना, बस हल्का सा आपको ध्यान रखना है, सिलाई आपकी सही दे। अब जब भी आप ऐसा कि ये चलाएं तो ज़्यादा अगर टाइट है धागा, धागा ज़्यादा टाइट हो तो तभी ये बाहर के लिए निकलता है। तो यहाँ से अगर आप में रख रहे हैं तो यहाँ पर आप ऐसा करके लाए इस तरीके से, और उसके बाद जो है ऐसा करके यहाँ पर ये धागा है तो उंगली इस तरीके से रख लें शुरुआत में, तो इसको दबा लें उंगली से और यहाँ पर फिर सिलाई लगाएं। जब थोड़ी सी उंगली से दबा लेंगे तो ऊपर का नीचे का धागा नहीं खींचेगा, ऊपर का धागा खींचेगा और सिलाई लग जाएगी। अब जैसा कि ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसा कि ये दबा हुआ है, मान लीजिए ऐसा है आपका धागा, तो यहाँ से हम लगाते हैं तो यहाँ से देखिए है ऐसे करके हमने उंगली से इसको रख लिया, देखिए धागे को दबा लिया, तो उंगली से दबा लिया, अब लगाया। मतलब जब भी आप लगाएं तो ऐसे करके आप उंगली से धागा दबा लें तो आपका धागा कभी निकलेगा नहीं। उंगली से दबा लेंगे उतनी देर में जो है धागा आपका नहीं निकलेगा, और वरना बार बार आपका धागा निकलेगा, उससे ज़्यादा टाइम ख़राब होगा। ये देखिए ये हमने दबा रहे हैं, मतलब कितनी भी हम सिलाई लगाएं तो उंगली से आपको दबाना ज़रूरी है, ये आदत में डाल लेना है। ये देखिए समझ गए ना, तो इस तरीके से आपका धागा कभी नहीं निकलेगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर आप ऐसे ही डायरेक्ट चला देंगे तो ये शट निकल जाएगा इस तरीके से। तो ये problem सबके साथ होती है, मशीन में कोई कमी नहीं होती, बस चलाने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, मतलब चलाने का तरीका अलग अलग होता है, इस वजह से परेशानी होती है। शुरुआत में नए लोगों को बहुत ज़्यादा ये दिक्कत होती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको कुछ इस video से समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपको मशीन चलाना है और क्या-क्या करना है। अगर मशीन में कोई भी दिक्कत ना हो तो आप उसमें छेड़छाड़ ना करें। अगर आपका धागा बहुत ज़्यादा टाइट चल रहा है तो आप यहाँ से धागे को लूज कर लें और इस मतलब झान जो है ये तार है टैंशन तार, इसको भी थोड़ा सा ढीला कर लें, और बोबिन का धागा है वो भी हल्का सा ढीला कर लें, मतलब हल्का सा करना है, दाना वाना ना दे, आपकी मशीन सही चले। और जो है बहुत ज़्यादा जब टाइट होता है तो ये problem आती है निकलने वाली, तो ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपको टाइट नहीं करना है, बस आपको नॉर्मल चलना चाहिए धागा। तो बाकी सब हाथ से आपको करना होता है। अगर आपका नॉर्मल चल रही है मशीन में सब कुछ तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, जो जैसे मैंने बताया ऐसे आपको करना होगा, बाकी जो है कोई दिक्कत नहीं है। तो आप सोचें एकदम मतलब बहुत से लोगों को निकल जाता है, तरीका होता है चलाने का, जब आप आदत डाल लेंगे तो उसमें जो है कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों video आपको पसंद आया होगा। ये video पसंद आया तो video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नए video के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।